हेलो एब्रीवन आजम आपके वीडियो में बताने वाली हूँ कि रात面 मैं किस तरीके से औल लगाती हैं अपने यूटा जिस से मेरे बाल हेल्थी रहते हैं मुझे बहुत दिनों से रिक्वेस्ट आ रही थी कि दी आप हमें बताईए कि आप अपने बालों में तेल कैसे लगाती हैं क्या मिक्स करके लगाती हैं मैंने वीडियो बनाई थी लेकिन फिर भी रिक्वेस्ट आई थी कि दी आप हमें डेटेल में बताईए कि आप तेल में क तेल को लगाना पसंद करती हूं और तेल को इस तरीके से लगाती हूं जिससे मेरे बालों को पूरी तरीके से पोशन मिल जाए जो मेरे बालों को चाहिए वो अच्छे तरीके से मिल जाए तो मैं जो तेल लगाती हूं अपने बालों में मिक्स करके वही आज मैं आपको बतान अगर आपने यह वाले वीडियो नहीं देखिए कि इसको कैसे बनाते हैं तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी यह हैर फॉर को रोकने में बहुत जादा है और यह जो ऑइल है यह है ऑनियन ओए यह भी मैंने बना के रख लिया है इसका भी मैं और ले रही अगर आपने नहीं देखा है तो आप इसको देख लीजे क्योंकि इस तेल के बहुत ही जादा फायदे हैं बालों के लिए मैं इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी आप चैक आउट जरूर कर लें यह वी मैंने एक शोमच लिया है अगर आप जो आता है पैराशूट वाला तो आप वो भी यूस कर सकते हैं यह भी मैंने एक चमच लिया है मैं फ्रेंट्स अपने बालों की लेंद की साब ले रही हूं इसारे एक चमच अब यह है रोजमेरी एशेंशल और तो यह भी जरूरी है बालों के लिए अगर आप आपके पास नहीं है तो आप इसको एड मत कीजे लेकिन मैं आप से यही कौनगी कि आप इसको खरीद दीजे तो में आप तीन से चार बूंदे मैंने रोजमेरी एशेंशल और की एड कर ली है वह इसलिए अगर किसी को गंजापन होता है तो यह बहां पर बालों गाने में बहुत जादा है और गंजेपन को रोटता है अगर आपके पास नहीं है तो आप ज़रूर इससे परस्टेश करें तो इस तरीके से ही जो है मेरा औल पूरा बन के तयार हो गया है यह बालों को लंबा बनाएंगा काला बनाएगा घना भी बनाएगा साथी साथ हमारे बालों तो आइसा संस्रेंब कर देता हैं तो इसलिए मैं इस तरीके से तेล लगाना मुंहां जा पसंद करती तो अब इसको लगाना बहुत ही असान है मैं आपको दिखाती हूं कि मैं और नहीं तो इस मेर virtual बाल नहीं रहा 혼ỡ यह तो सब्सक्राइबे हैं हिं अपने वालो में हमने पर यह तो अपना यह तो तो शग़ारते लाइब में तब लगाते हूं कि मेरा मन नहीं है मास्क मुझे अपलाई मंगा नहीं करना चौट इस तरीके से जो हैं मैं तेल को लगा लेती हूं इससे क्या होता है बालों में सब तरीके का जो पोशन है वो मिल जाता है प्याश का टेल है वो मैंने Bosology Adrict किया करीपता- ओइल है वो इसमेंग किया तिल का टेल भी एयड़ किया तो यह नौदे आइड़ किया तो इसलिए मैं इसको यहां पर कभी-flies कर लेथी हूँ जब में पैक नहीं लगा पाती अगर आप इस तरीके से तेल लगाना चाहते हैं तो आप लगा सकते हैं आप वीक में तीन बार ओयल जरूर लगाएं अगर आप पैक नहीं यूज कर रहे हैं तो मैं अपने बालों में मैं तीन बार एर वाश करती हूँ जिसमें से मैं एक बार ओयल लगाती हूँ और दो बार पैक लगाती हूँ अगर मैं दो बार नहीं लगा पाती हूँ तो दो बार ओयल लगाती हूँ और एक बार अपने बालों में पैक लगाती हो तो ये बहुत जादा जरूरी होता है अपने बालों के क्यार करना अगर बालों के क्यार नहीं करेंगे तो वो बेकार होंगे ही होंगे और हमेशा हमें ऐसा पैक लगाना चाहिए अपने बालों की जरुवत के हिसाब से, कि बालों को क्या चाहिए, तो उसके हिसाब से ही पैक लगाना चाहिए, ऐसा नहीं है, कि आप पैक लगाए जा रहे हैं, और आपको पता ही नहीं है, कि आपके बाल चहां क्या रहे हैं, तो उसका कोई फाइदा नहीं होगा, तो आप इस तरीके से देखें मैं मैं अपने पूरे स्कैल्प में लगा लिया है और मैं जो तेल है बहुत अच्छे तरीके से लगाती हूं मैं यह नहीं देखती हूं कि बहुत ज्यादा तेल लग रहा है अब ऐसा मैं अपने बालों में हमेशा तेल बहुत अच्छे से लगा अगर इस तरीके से बालों में तेल लगाते हैं तो एक तो हमारा जो हेर फॉल है बहुत हथा कंट्रोल होता है डेंटर्फ खतम होता है साथ हमारे बालों की ग्रोथ होती है और जो भी समझ सहा है वो खतम हो जाती है तो इसलिए मेरे बाल बहुत जल्दी बढ़ते हैं और सबसे में बात यह है कि मैं अपने हर महीने बालों में ट्रिमिंग जरूर करती हूं बालों में ट्रिमिंग करना बहुत जरूर्विक चर्ड़ करना तो भूर द standards आपने हर महीने में जरूर्व करते हूं अम्हूर्वक त्रिम और यह अपने經 टिप्स पर जरूर लगाए तो इसलिए नीचे बालों में तेल जरूर लगाएं क्योंकि जो दो मुहें बालों होते हैं वो हमारे बीच से या फिन नीचे से होते हैं जिसे कि हमारे जो है यह ग्रोथ रुख जाती है तो फ्रेंड्स इस तेल को तो मैं पूरी रात रखने वाली हूँ और इसके बाद जम नेक्स्ट मॉर्निंग उठोंगी तो मैं अपने हरवल शैंपू से यहर को बॉश कर लेती हूँ तो यह बहुत ही जादा आसान है वीडियो और अगर आप चाहते हैं कि आपका भी कभी मन होता होगा पैक ना लगा है तो आप इस तरीके से बालों में तेल लगा सकते हैं और अपने बालों को स्ट्रॉंग बना सकते हैं हल्दी बना सकते हैं आई वो फ्रेंट्स आपको ये वीडियो यूसफुल लगा होगा अगर थोड़ा सा भी अच्छा लगा है तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर भी कीजिए और फ्रेंट्स इस वीडियो से रिलेटिड अगर आपको कुछ पूछना है तो आप मुझे कमेंट भी कर सक ताकि मेरे वीडियो के लेटेस्ट नॉटिफिकेशन पहुंचें आपको सबसे पहले और आप मेरे वीडियो को देख पाएं और आप मुझे फेस्बूक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में जब तक के लिए बाइबाइब हुआ हुआ